अमेरिका में चुनाव हो रहा है और पूरी दुनिया की नज़र आज इस बात पर है कि अमेरिका का अगला राष्ट्रपति कौन होगा और कौन दुनिया के सबसे शक्तिशाली शहर में रहेगा, कौन व्हाइट हाउस में किसका अधिकार होगा। हम आज आपको दुनिया के सबसे शक्तिशाली शहर के चप्पे चप्पे का हाल बताने जा रहे हैं। मैं और मेरे साथी रोहित शर्मा आज आपको वाशिंगटन शहर के एक एक गली, चौराहे और एक एक इमारतों का हाल दिखाएंगे। तो चलिए रोहित, शुरू शुरुआत करें हम लोग।
जी बिल्कुल।
तो सबसे पहले आज हम लोग जो यह सफ़र कर रहे हैं उसमें सबसे पहले क्या दिखाने वाले हैं?
देखिए, हम इस सफ़र में जो है अभी हम जो फोर्ट थिएटर से निकले हैं, अब इस तरफ अगर बस लेफ्ट लेगी तो हम लोग जाएंगे सीधा वाशिंगटन मॉन्यूमेंट की तरफ।
अभी मैं सोमवार की सुबह है, यहाँ का जो समय देख रहा हूँ उस हिसाब से मुझे ये लगता था कि काफ़ी भीड़ भाड़ होगा, लेकिन देख रहा हूँ एकदम खाली खाली है, सड़कें खाली है।
जी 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 बिल्कुल, क्योंकि जो कोविड है उसके कारण अगर आप ये इतने आसानी से आप देख रहे हैं कोई कारें नहीं चल रही, यहाँ पे इतनी भीड़ होती है यूजुअली, इतनी कारें चल रही होती है आपको बिल्कुल, और मंडे को स्पेशली, अगर ये सैटरडे होता तो हम समझ भी लेते कि वीकेंड है, लेकिन इतनी भीड़ जहाँ पे होती है, यहाँ पे देखिए खाली सड़कें पड़ी हैं, कहीं पे कोई भी यहाँ पे पार्किंग की जो वो है, पार्किंग नहीं मिलती है लोगों को। तो बहुत ही सुहावने मौसम है आज तो, बल्कि वैसे भी लोग बहुत होते हैं यहाँ पे, लेकिन बात वही है, कोविड है, चाइना ने जो है अमेरिका को अपनी कमर तोड़ दी है।
चीन का असर तो हम लोग देख सकते हैं कि चीन का असर यहाँ पर क्या पड़ा है। आप देखिए सड़कें खाली है, वीरान है। हालांकि एक अच्छी बात यह है कि इस राजधानी के चप्पे चप्पे को आप देखें तो साफ सुथरा क्लीन सिटी ये दिखता है आपको, और इस बात को आप महसूस कर सकते हैं। तो अभी देखिए हम एक चौराहे पर यहाँ पर हैं। तो अब हम पहुँचे हैं एक नई जगह पर। रोहित, इस समय हम लोग कहाँ पहुँचे हैं?
देखिए, हम यहाँ पे लेफ्ट साइड में जो है वो ट्रेड सेंटर था, यहाँ पे जो कमीशन है वो ट्रेड की कमीशन है, यहाँ पे कॉमर्स आप समझ लीजिए, तो कॉमर्शियल डिस्ट्रिक्ट है ये वाशिंगटन DC का। और इस तरफ लेफ्ट साइड में अगर आप जाएंगे तो आप उस तरफ कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू दिखेगा आपको लेफ्ट तरफ में। और इस वक्त हम लोग जहाँ जा रहे हैं, हम लोग एक राउंड अबाउट के बाद हम लोग भी कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे जाएंगे, जहां हमें डायरेक्टली सीधा वाशिंगटन मॉन्यूमेंट दिखेगा। वाशिंगटन DC में आपको ऊंची ऊंची स्काई स्क्रेपर्स, बड़ी बड़ी बिल्डिंग नहीं दिखेगी, ये बाय डिजाइन है। यहाँ पे वाशिंगटन मॉन्यूमेंट जो है उससे ऊंची कोई भी टॉलेस्ट बिल्डिंग नहीं हो सकती वाशिंगटन DC में।
इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो जगह है, जो शहर पूरी दुनिया की राजनीति को इन्फ्लुएंस करता है, खुद वहाँ पर उस शहर में जो राजनीति होती है वो भी आप समझ सकते हैं कि कितना एक्सट्रीम जो पॉलिटिक्स होता होगा, खास करके तब जब आप व्हाइट हाउस के चारों तरफ घूम रहे हैं। अब आप देखिए इस स्ट्रीट को, इस स्ट्रीट में तमाम जो पोस्टर्स लगे हुए हैं, जब ब्लैक लाइफ मैटर्स के प्रोटेस्ट हो रहे थे, और जैसा रोहित ने भी बताया कि जब दंगे हुए थे, और ये सब जो तैयारियां हो रही है, ये सब तैयारियां उसी का है कि कोई एक इवेंट होने वाला है, कोई बड़ा इवेंट यहाँ पर प्लान है और उसी के लिए ये सब तैयारियां हैं।
मनीष, ये जो तैयारियां है एक्चुअली ये चुनाव के मद्देनजर की जा रही है। देखिए, ये जो प्लाजा है पूरा व्हाइट हाउस के आसपास का, एक ट्रंप ने जो वॉल बनाने की कोशिश की है अराउंड व्हाइट हाउस की, अगली बार अगर कोई प्रोटेस्ट वगैरह हो, इलेक्शन के रिजल्ट आने में डिले हो, तो उसके तहत ये तैयारी सारी की जा रही है।
यहाँ पर देखिए वो होटल वाशिंगटन, यानी कि व्हाइट हाउस के ठीक सामने में ये एक होटल है, होटल वाशिंगटन, प्रेसिडेंट वाशिंगटन के नाम से बना ये होटल, और डब्ल्यू इसका एक मार्क भी है।
जी, डब्ल्यू होटल बहुत फेमस है अमेरिका में, क्योंकि यहाँ पे जितने भी फॉरेन डिग्नेटरीज आते हैं, नरेंद्र मोदी जब आते हैं तो इसी होटल में उनकी व्यवस्था की जाती है। एक लग के है व्हाइट हाउस से। तो डब्ल्यू जो होटल है ये अमेरिका का सबसे पुराना, और जहाँ जितने भी फॉरेन डिग्नेटरीज आते हैं यूजुअली यहीं रुकते हैं। लेकिन उस तरफ अगर मैं बोलूँ वीरेंद्र आपको दिखाएंगे, वहाँ पे प्रेसिडेंट ट्रंप का होटल है, ट्रंप इंटरनेशनल। तो प्रेसिडेंट ट्रंप के आने के बाद काफ़ी डिग्नेटरीज अब उस तरफ भी ट्रंप इंटरनेशनल होटल में रुके जाते हैं। लेकिन डब्ल्यू जो है ये माना जाता है पावर हाउस फॉरेन डिग्नेटरीज का।
सामने देखिए, सामने खड़ा है गर्व का प्रतीक वाशिंगटन मेमोरियल, और ये अमेरिका के फाउंडिंग फादर आप कहें प्रेसिडेंट वाशिंगटन, जो अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे, उनकी याद में बनाया गया था।
जी, ये जो मॉन्यूमेंट है बिल्कुल वाशिंगटन, जॉर्ज वाशिंगटन की याद में बनाया गया था, जिन्होंने इस अमेरिका को ब्रिटिशर से आज़ादी दिलाई थी। उनके लिए ये इतना बड़ा मॉन्यूमेंट बनाया गया और उन्हीं की रिस्पेक्ट के लिए कोई भी बिल्डिंग इस मॉन्यूमेंट से ज़्यादा ऊंची नहीं हो सकती।
क्या बात है, जज्बा हो तो इस तरह का हो, देशभक्ति का ये एक अलग सा ही प्रतीक है कि इसके बावजूद कि ये चाहते तो यहाँ पर काफ़ी ऊंची ऊंची इमारतें बना सकते थे, ये भी यहाँ पर बुर्ज खलीफा तैयार कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया।
जी बिल्कुल, बिल्कुल जी बिल्कुल नहीं, और ये रिस्पेक्ट की बात है। और जो पेट्रियटिज्म है, अमेरिकन पेट्रियटिज्म, ये उसको रिफ्लेक्ट करता है कि इतने सालों से आज तक अमेरिकन पेट्रियटिज्म है वो बिल्कुल बरकरार है। और कोई किसी भी, आप सोचिए ढाई सौ साल से किसी भी सरकार ने इस नियम को नहीं बदला है, तो कितनी बड़ी बात है ये।
ये है ट्रंप होटल, तो ये पहले से ही बना था रोहित, या फिर इनको इस, इसे बनाया गया था जब प्रेसिडेंट ट्रंप?
यहाँ यहाँ पे यूएस पोस्टल ऑफिस का ऑफिस हुआ करता था, यूएस पोस्टल सर्विस का, लेकिन उसको खरीद के इसको रिवैम्प करके यहाँ पे ट्रंप ने होटल बनाया है। और देखिए व्हाइट हाउस से पाँच मिनट की दूरी पे है होटल, और जब मैं डब्ल्यू होटल का जिक्र कर रहा था उसकी वैल्यू डब्ल्यू होटल की थोड़ी सी कम हुई है जब से ये होटल यहाँ पे आया है तब से।
वाजिब बात है, जब ट्रंप का ही होटल हो और अब अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप हो तब तो वाजिब है कि सब यहीं पर रुकना भी चाहेंगे, जो दुनिया भर से राष्ट्राध्यक्ष यहाँ पर आते होंगे।
जी जी जी
और फिर व्हाइट हाउस तो पास में है ही, और मुझे लगता है कि अब आज की तारीख में अगर कहा जाए तो दुनिया का सबसे पावरफुल होटल तो यही है, कम से कम जब तक कि अगला प्रेसिडेंट कोई और नहीं बनता है।
जी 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 बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है। यहाँ पे जो फॉरेन डिग्नेटरीज है, जब से ट्रंप इलेक्ट हुए तब से बहुत ज़्यादा फॉरेन डिग्नेटरीज अब यहाँ पे रहना उन्होंने शुरू कर दिया है, यही कि, कि वो ट्रंप की गुड बुक्स में आ जाए इसको लेके।
हालांकि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भारत को लेकर जो टिप्पणी की थी, खास करके प्रदूषण के मामले में, उसे भारतीय लोगों ने पसंद नहीं किया था। और ये भी कहा गया कि कम से कम चुनाव के समय जब प्रेसिडेंट ट्रंप के समर्थन में बहुत सारे भारतीय खड़े हैं, तब उनको इस तरह की टिप्पणी तो हरगिज़ नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन फिर वही बात है कि प्रदूषण एक ऐसी चुनौती है, और मुझे लगता है कि जिस समय पेरिस अकॉर्ड से प्रेसिडेंट ट्रंप ने हाथ खींचा, उस समय प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एक वैश्विक नेता के तौर पर उसी अकॉर्ड को आगे बढ़ाने की बात कही।
जी बिल्कुल, उन्होंने उस अपॉर्चुनिटी को भापा। प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक लीडर, वर्ल्ड लीडर के तौर पे भारत को आगे पहुंचाने की कोशिश की। और राइट साइड में अगर आप दिखाएं यहाँ पे वीरेंद्र, ये है यूनाइटेड स्टेट्स आर्काइव। यहाँ पे जो इनका कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी एक किताब रखी गई है, इनका जो प्रियम्बल जो है, जो है वी द पीपल, उसकी एक कॉपी यहीं पे मौजूद है। और जितने इंपॉर्टेंट दस्तावेज है अमेरिकी फ्रीडम से।
शानदार, देखकर तो लगता है क्या भव्य इमारत है कि अमेरिका ने अपने जो इस तरह के संग्रहालय को बना कर रखा है। जब आप ये बात करते हैं ना कि अमेरिका में क्या है, अमेरिका में यही है कि एक भारत से आया मीडिया TV9 Bharatvarsh आपको वाशिंगटन DC के चप्पे चप्पे का हाल दिखा रहा है कि कहाँ व्हाइट हाउस है, कहाँ कैपिटल बिल्डिंग है, कहाँ पर वाशिंगटन मेमोरियल है, कहाँ पर विदेश मंत्रालय का दफ्तर है, कहाँ वित्त मंत्रालय का दफ्तर है, कहाँ पेंटागन है। लेकिन ये सब निर्बाध तरीके से हम कर पाते हैं। यही अमेरिका की खूबसूरती है।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।